बिहार में धीरे धीरे ठंड बढ़ने लगी है। मौसम विभाग के अनुसार आज दिवाली के दिन भी मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। पछुआ के कारण सुबह शाम हल्की ठंड का एहसास लोगों को होगा। नालंदा, शेखपुरा, गया, मधुबनी, गोपालगंज, बगहा, सिवान समेत कई जिलों में सुबह सुबह घना कोहरा देखने को मिला। इधर दिवाली से एक दिन पहले पटना की हवा दिल्ली से ज्यादा प्रदूषित हो गई। पटना में फिलहाल air quality index AQI level 377 record की गई है। वहीं दिल्ली में 206 एक्यूआई ही है। राजधानी के गांधी मैदान में 450 एक्यूआई प्रदूषण की मात्रा रिकॉर्ड की गई है, जो कि आज से चार दिन पहले तक तीन सौ चौरासी एक्यूआई थी। वहीं तारामंडल वाले इलाके की हवा भी अब प्रदूषित होने लगी है। तारामंडल में दो सौ पैंसठ एक्यूआई रिकॉर्ड की गई है, जो कि 10 दिन पहले तक तिरसठ एक्यूआई थी। इसके अलावा पटना सिटी में तीन सौ बेरासी, राजवंशी नगर में 417, बीआईटी मेसरा में 346 और दानापुर में तीन सौ इकसठ एक्यूआई रिकॉर्ड की गई है। पश्चिमी विक्षोभ और बंगाल की खाड़ी की ओर चक्रवाती परिसंचरण की स्थिति बनने से राज्य के अधिकतर शहरों में न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी की प्रवृत्ति बनी हुई है। अभी दो दिन बढ़ोतरी की स्थिति बनी रहेगी, इसके बाद तापमान में तेजी से गिरावट के भी आसार हैं। वहीं मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार राज्य भर में पछुआ हवा की गति कम होने से धुंध की स्थिति में बढ़ोतरी देखने को मिली है। दोपहर में भी धूप में पहले जैसा तीखापन नहीं है। आंशिक बादलों की आवाजाही की स्थिति भी बनी है। तेरह नवंबर से पछुआ के प्रबल होने से ठंड बढ़ेगी, इसके बाद धुंध में कमी आ सकती है। साथ ही आपको बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार शनिवार को पटना सहित 26 शहरों के न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पटना अधिकतम तापमान उनतीस दशमलव नौ डिग्री और न्यूनतम। बिहार में धीरे धीरे ठंड बढ़ने लगी है। मौसम विभाग के अनुसार आज दिवाली के दिन भी मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। पछुआ के कारण सुबह शाम हल्की ठंड का एहसास लोगों को होगा। नालंदा, शेखपुरा, गया, मधुबनी, गोपालगंज, बगहा, सिवान समेत कई जिलों में सुबह सुबह घना कोहरा देखने को मिला। इधर दिवाली से एक दिन पहले पटना की हवा दिल्ली से ज्यादा प्रदूषित हो गई। पटना में फिलहाल air quality index AQI level 377 record की गई है। वहीं दिल्ली में 206 एक्यूआई ही है। राजधानी के गांधी मैदान में 450 एक्यूआई प्रदूषण की मात्रा रिकॉर्ड की गई है, जो कि आज से चार दिन पहले तक तीन सौ चौरासी एक्यूआई थी। वहीं तारामंडल वाले इलाके की हवा भी अब प्रदूषित होने लगी है। तारामंडल में दो सौ पैंसठ एक्यूआई रिकॉर्ड की गई है, जो कि 10 दिन पहले तक तिरसठ एक्यूआई थी। इसके अलावा पटना सिटी में तीन सौ बेरासी, राजवंशी नगर में 417, बीआईटी मेसरा में 346 और दानापुर में तीन सौ इकसठ एक्यूआई रिकॉर्ड की गई है। 19.5 डिग्री दर्ज किया गया है। इसके अलावा गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, शेखपुरा, वैशाली, बक्सर, रोहतास, नवादा, भोजपुर, कैमूर, गोपालगंज, वाल्मीकिनगर समेत अन्य शहरों की न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री तक की बढ़ोतरी देखने को मिली है।